Hello friends, मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं मैट्रिक्स रेजरेक्शन फिल्म के स्पॉइलर फ्री रिव्यू के बारे में, जिस फिल्म को थिएटर में आधा देखने के बाद घर पर आकर मैंने इस फिल्म को कंप्लीट कर लिया है। क्यों तो उन्हीं सारी की सारी डिटेल्स में बात करेंगे, लेकिन इंट्रो के बाद, क्योंकि उससे पहले बनती है फिल्म की कहानी की छोटी सी स्पॉइलर फ्री डिटेल कि इस बार की कहानी हमें फिर से मैट्रिक्स के ही यूनिवर्स में ले जाती है, इसके टाइटल रेजरेक्शन की तरह, जिसकी कहानी की कंटिन्यूएशन मैट्रिक्स की ट्रिलॉजी के खत्म होने की बाद की ही कंटिन्यू स्टोरी बताती है। यानी एक हिसाब ये फिल्म अगर रिबूट है तो मैट्रिक्स के यूनिवर्स का फोर्थ पार्ट भी, जिसके लिए आपको पुरानी फिल्में देखनी ही होगी, वरना इस फिल्म में जिस तरीके की नॉस्टैल्जिया डाली गई है वो आपको फील कैसे होगी, क्योंकि पूरी फिल्म का दम उन्हीं सारे के सारे सीन्स को दिखाकर ऑडियंस की सिंपैथी को गेन करने की कोशिश की गई है, जिसमें I know कि मैट्रिक्स फैंस बहुत ही ज्यादा डिसअपॉइंट हुए हैं। लेकिन फिर भी फिल्म के रिव्यूज और उनकी रेटिंग्स इंटरनेट पर अच्छी खासी ही निकल कर आई है, यानी मेजोरिटी ऑडियंस को इस बार की मैट्रिक्स रेजरेक्शन की कहानी में कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग लगा है, जिसके फर्स्ट रिएक्शन रिव्यू में मैंने ये बात खुलकर कही थी कि मैं हर एक उस कंटेनर रिबूट को सपोर्ट करता हूँ जिनमें क्रिएटर्स कुछ अलग लोगों को देना चाहते हैं, लेकिन अगर वहीं पर क्रिएटर्स इतने सालों बाद अपनी ही चलाकर खुद ही की बताई गई पुरानी स्टोरी को चेंज करे तो फिर वो चीजें बिल्कुल भी हजम नहीं होती। ऊपर से ये यूनिवर्स स्टार वॉर्स की ही तरह काफी ज्यादा पॉपुलर भी है, जिसे लेकर फैंस की लाखों थियरीज है, लेकिन क्रिएटर की तरफ से उन थियरीज को पूरी तरीके से लात मार दिया गया, क्योंकि उन्हें अपनी ही स्टोरी लोगों के सामने प्रेजेंट करनी है, जिसे सपोर्ट मैं क्या कोई भी मैट्रिक्स फैंस बिल्कुल भी नहीं करेगा, खास करके इस फिल्म को देखने के बाद जिसकी प्रेजेंटेशन ही बहुत ज्यादा बुरी है। कैसे तो अब आइए उन्हीं बुरी चीजों पर बात करते हैं, लेकिन उससे पहले बनेगी मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट, जो कि है चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, अगर मैं ऐसा कहूँ कि ये फिल्म बुरी है तो ऐसा नहीं, बल्कि मेरी नजर में ये फिल्म हिसाब से बहुत ही ज्यादा बुरी रही है। यानी अगर देखा जाए तो मैट्रिक्स की ट्रिलॉजी के बाद अगर क्रिएटर्स चाहते तो इस यूनिवर्स में अपग्रेड के नाम पर जो चेंजेस किए गए हैं वो ठीक ठाक है, लेकिन कहानी में जिस तरीके से चेंजेस किए गए हैं वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और इस बार जितने भी एक्टर को फिर से वापस बुलाया गया है उनके पुराने ही कैरेक्टर का रोल प्ले करने के लिए, तो उसमें सिवाय कैरी यानी मॉस के बाकी कोई भी इंटरेस्टेड बिल्कुल भी नहीं लग रहा था। यानी सभी एक्टर बस इस फिल्म में कैश एंड ग्रैब के लिए ही थे, जिसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो फिल्म के लीड खुद कियानू रीव ही है। या फिर हो सकता है कि उनके कैरेक्टर को ही इतनी बुरी तरीके से लिख दिया गया जिसकी स्टोरी रीड करने के बाद वो खुद ही इस कैरेक्टर में जान डालना ही नहीं चाहते थे, क्योंकि अब उनका कैरेक्टर बूढ़ा हो चुका है और ये जिम्मेदारी अगर किसी और के कंधों पर रहेगी तो ही चीजें काफी ज्यादा बेटर हो जाएगी। और ऑब्वियसली वही चीज इस फिल्म में भी की गई है, एक इतने बेकार से ट्विस्ट को डालकर जिसका कोई भी सर पैर नहीं। इसके अलावा मैं आपसे अगर ये कहूँ कि ये फिल्म इस बार साईफाई कम और लव स्टोरी ज्यादा है तो भी वो बात गलत नहीं होगी, क्योंकि फिल्म की क्रिएटर की सोच ही बदल गई है, इसलिए उन्होंने लास्ट जेडाई की जैसी स्टोरी मैट्रिक्स में भी चेप दी। इन चीजों को यूनिवर्स में चेंज होना चाहिए और जिस तरीके का डायरेक्शन लाना इस बार हमारे सामने प्रेजेंट करती है, यानी कि फिल्म के डायरेक्टर, वो भी कुछ नया नहीं है। जबकि अगर देखा जाए तो पुरानी दी मैट्रिक्स फिल्म ने या फिर कह लो उनकी पूरी की पूरी ट्रिलॉजी ने एक ऐसा बेंचमार्क सेट किया था, जिससे पूरे के पूरे हॉलीवुड की सोच ही बदल गई थी। तो वैसा कोई भी रेवोल्यूशन ये फिल्म तो बिल्कुल भी नहीं लाती, उल्टा इस यूनिवर्स को ही पूरी तरीके से दबा देती है। एक ऐसी नूब और बेकार सी स्टोरी प्रेजेंट कर कर जिसे इस बार बहुत ही ज्यादा सिंपल रख दिया गया, ताकि रिबूट के नाम पर इस मैट्रिक्स की दुनिया को बाकी दूसरी ऑडियंस को भी काफी ज्यादा आसानी से समझा दिया जाए। लेकिन अगर फिल्म की कहानी को सिंपल ही करना था तो फिर उसमें से कोई भी चेंजेस नहीं करने चाहिए थे, जो सॉरी टू से अगेन इस फिल्म में किए गए हैं। और बाकी अगर आपने फिल्म का ट्रेलर देख रखा है तो ट्रेलर में ही क्रिएटर्स की तरफ से इतने सारे स्पॉइलर दिए गए हैं, जिसमें एक मेजर स्पॉइलर तो एजेंट स्मिथ का है, जो कैरेक्टर इस फिल्म में क्यों है और उसे फिर से क्यों वापस लाया गया, उसका भी कोई मेन रीजन निकल कर आता ही नहीं। बाकी बात करें एजेंट स्मिथ के कैरेक्टर का रोल प्ले कर रहे एक्टर जॉनथन ग्रॉफ की, तो उनकी परफॉर्मेंस में कोई भी दम नहीं था और ऐसा ही कोई फिल्म के बाकी दूसरे एक्टर्स भी हमें करते हुए नजर आते हैं। लेकिन हाँ, इन सब में अगर कोई शाइन करती है तो ट्रिनिटी के बाद का कैरेक्टर है जो आपको कहीं ना कहीं पसंद आएगा, क्योंकि वो इस रिजरेक्शन के यूनिवर्स की एक यंग वर्जन की ट्रिनिटी बन चुकी है, जिसकी जरूरत इस रिबूट वर्जन को थी। लेकिन बात करें मॉर्फियस की, तो याया अब्दुल मतीन टू की कास्टिंग ही क्यों की गई इस कैरेक्टर के रोल के लिए, उस पर भी अगेन कोई सर पैर निकल कर नहीं आता, वो भी एक बेकार से रीजन के चलते, क्योंकि इस यूनिवर्स में मॉर्फियस सिवाय लॉरेंस फिशबर्ग के और कोई भी नहीं जिन्हें फिर से इस रोल के लिए वापस बुलाया जा सकता था। और बाकी चीजों को अगर मैट्रिक्स की दुनिया में अपग्रेड कर दिखाया जाता उन्हीं के कैरेक्टर से रिलेटेड, तो भी ये चीजें चलती। लेकिन फिल्म में हम सभी के सभी फैंस को चिढ़ाने के लिए वार्नर ब्रदर्स का जबरदस्ती का नाम भी डाला गया है, जिनकी डिमांड मैट्रिक्स की ट्रिलॉजी को रिबूट करने का है। हाँ, ये सिचुएशन फिल्म में है जिसे अगर नियो पूरी तरीके से रिबूट कर कर नहीं बना कर देगा या फिर उसकी स्टोरी की कंटिन्यूएशन, तो वार्नर ब्रदर्स स्टूडियो उस कहानी को उनके या फिर उनके बिना कंटिन्यू करेगा। और वैसा ही कुछ यहाँ पर फोर्सफुली कर दिया गया है बस इस फिल्म के टाइटल के जरिए, जिसकी हाइप को देखकर वार्नर ब्रदर्स ने बिना कहानी ही पढ़े शायद से इस पर पैसे लगा दिए, क्योंकि कहानी मेरी नजर में बहुत ही घटिया है, इसलिए मैं फिल्म के रिव्यू में फिल्म की बात ही नहीं कर रहा। लेकिन अब ऑनेस्टी नाम की भी चीज होती है, इसलिए उस पर आते हैं, यानी कि फिल्म के बाकी दूसरे डिपार्टमेंट पर, जिनमें फिल्म का डायरेक्शन अभी के रिबूट के हिसाब से या फिर बाकी दूसरी हॉलीवुड की फिल्मों के हिसाब से बिल्कुल ठीक है, जिसमें कलर करेक्शन से लेकर फिल्म की फोटो और सिनेमेटोग्राफी भी अच्छी है, बट फिल्म की लेंथ तो बिल्कुल भी नहीं, जो हमें बोर और हिसाब से बहुत ही ज्यादा बोर करती हुई चली जाती है, क्योंकि क्रिएटर्स को ऐसा ही लगा कि इस बार के मैट्रिक्स के यूनिवर्स को समझाने के लिए कन्वर्जेशन को ज्यादा डाल दिया जाएगा, ताकि अगले पार्ट में वो लोग इसकी स्टोरी को काफी फास्ट फॉरवर्ड कर सके, यानी स्टूडियो से श्योर होगा कि ये पार्ट लोगों की नजर में हिट भी होता है या नहीं। उसके बाद स्टूडियो इसके अगले पार्ट पर जी खोलकर पैसे खर्च करेगा, जिस पर अब मुझे नहीं लगता है कि स्टूडियो को मेहनत कर कर ऐसा कुछ कदम उठाना चाहिए, क्योंकि फर्स्ट इंप्रेशन, जैसे कि मैं हर बार कहता हूँ, इज द लास्ट इंप्रेशन. तो इस फिल्म का फर्स्ट इंप्रेशन या फिर कह लो कहानी ही इतनी ज्यादा बुरी है जिसे और आगे कंटिन्यू होता हुआ मैं तो बिल्कुल भी नहीं देखना चाहता। इसलिए मेरी नजर में ये फिल्म सिंपली पैसे बर्बाद है, जिस पर आपकी राय डिफरेंट हो सकती है। और अब इसके अलावा फिल्म के बीजीएम और सॉन्ग के सिलेक्शन की बात करें तो उन्हें भी बहुत ही अच्छी तरीके से चूज कर कर इस फिल्म में ऐड किया गया है, जो कि अपना बैलेंस बिल्कुल प्रॉपर बनाकर रखते हैं। लेकिन नियो का कैरेक्टर बिल्कुल भी नहीं, जो इस बार हमें फाइटिंग करता हुआ बिल्कुल भी फुर्ती में नजर नहीं आता और ना ही कोई दूसरे अच्छे कैरेक्टर। अगेन बक को छोड़ दो तो इस बार की मैट्रिक्स रिजरेक्शन उन सभी का पूरी तरीके से कबाड़ा करती है। लेकिन इस फिल्म के यूनिवर्स को छोड़कर अगर देखा जाए तो अवतार के यूनिवर्स में भी कुछ अलग फिल्म के डायरेक्टर की तरफ से प्रॉमिस तो किया जा रहा है। लेट्स सी उस फिल्म के फर्स्ट पार्ट के बाद जो सेकंड पार्ट की कंटिन्यूएशन रहेगी वो इस बार थ्री के लेवल को अपनी फिल्म के जरिए कितना ज्यादा एक्सप्लोर करती है, क्योंकि वो फिल्म भी साईफाई के यूनिवर्स में हॉलीवुड की एक ऐसी करवट थी जिसे आज भी लोग फॉलो करते हैं। लेकिन अब सिचुएशन हॉलीवुड में पूरी तरीके से बदल चुकी है और आज की तारीख में सबसे ज्यादा हाइप सुपर हीरोज की फिल्मों की रहती है। इसलिए बड़ी से बड़ी फिल्म जो अब निकल कर आती है वो इतना अच्छा बिजनेस भी नहीं कर पाती जो पहले ठीक ठाक कर लेती थी कि डायरेक्टर गर्व से कहे कि अच्छे रिव्यू के बाद फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर ठीक ठाक कमाई कर ली है, क्योंकि अब वो दिन भी देखने नहीं मिलते। इसलिए वैसी फिल्में अब ज्यादातर तो नेटफ्लिक्स और दूसरे बाकी स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर रिलीज की जाती है। लेकिन फिर भी कुछ ऐसे डायरेक्टर है, खास करके क्रिस्टोफर नोलन, जिनके नाम से ऑडियंस थिएटर तक जाती है, बट कुछ अच्छे नामों से अब ऑडियंस पूरी तरीके से कट चुकी है, जिनमें अब ये फिल्म यानी कि मैट्रिक्स रेजरेक्शन भी शामिल हो जाएगी, जिसकी अब सीधे आ जाए रेटिंग्स पर तो फिल्म के एक्शन के लिए नो डाउट पांच में से साढ़े तीन स्टार बनेगी, फिल्म की कॉमेडी के लिए पांच में से आधे स्टार और ड्रामा के लिए मैं इस फिल्म को डेढ़ स्टार से ज्यादा की रेटिंग बिल्कुल भी नहीं दूंगा। और सस्पेंस का हाल भी कुछ इसी तरीके का रहेगा, खास करके इस फिल्म के एंड के ट्विस्ट को लेकर, जिसे देखकर मैं सरप्राइज नहीं बल्कि पूरी तरीके से शॉक में चला गया था। उसके बाद आ जाए फिल्म के थ्रिल पर तो उसके लिए एक स्टार तो ये फिल्म डिजर्व करती है। और बात करें मासस ऑडियंस की तो मासस ऑडियंस को ये फिल्म पसंद नहीं आएगी, यानी कि उनकी नजर में इस फिल्म की कैटेगरी सी की रेटिंग की रहेगी। बाकी क्रिटिक्स की नजरों में तो ये फिल्म बी प्लस की रेटिंग की है, पता नहीं क्यों, जिनसे हटकर मैं इस फिल्म को सीधे सीधे डी की कैटेगरी में रखूंगा, यानी कि घटिया और पूरी तरीके से टाइम वेस्ट जो आपके मैट्रिक्स की ट्रिलॉजी के पूरे के पूरे मजे को ही खराब कर देगी। इसलिए उसे अगर आप खराब बिल्कुल भी नहीं करना चाहते तो इस फिल्म से कोसों दूर रहे, बाकी मर्जी आपकी है, क्योंकि मैंने अपनी पर्सनल राय आपके सामने काफी लेट लेकिन रख तो दी है, जिसका डिस्कशन आप सीधे आकर मेरे Instagram, Twitter, Facebook और Telegram पर आकर कर सकते हो, जिस ग्रुप में फिल्मों से रिलेटेड बातचीत होती रहती है। बाकी अब मैं हूँ अजीज शेख, आप देख रहे थे movies talk चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और मेरे बाकी दूसरे चैनल्स को भी, जहां आपको मूवीज और सीरीज के रिव्यू मिलेंगे। इसके अलावा हॉलीवुड और बॉलीवुड के अपडेट भी और साथ ही साथ मूवीज और सीरीज की एक्सप्लेनेशन भी। इसलिए उन सभी चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अब मैं मिलूंगा जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को भी इंजॉय कीजिए और टिल then bye.